अच्छा ये question आपने पहले definitely किया होगा क्योंकि अगर इसको इससे minus करते हैं 1, 0, 0, 1, 0 यहाँ पे मिलता x, 0, 1, 0 और यह मिलता x बेटा और इसमें आता सरी y तो इसका अंसर आता x, y तो आप बोलोगे divisual y, x and y, d होगा